Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Vedanta की पेरेंट कंपनी Vedanta Resources के बारे में, जिन्होंने आज यानी कि 15 फरवरी को एक स्टेटमेंट जारी करके बताया है कि इन्होंने अपना जो कर्जा है उसको पिछले 11 महीनों में 2 बिलियन डॉलर से कम कर दिया है। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि भाई इनको सडनली ये बताने की जरूरत क्यों पड़ी कि इनका जो कर्जा है वो 2 बिलियन डॉलर से कम हो गया है। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम Vedanta कंपनी का ग्रुप स्ट्रक्चर की बात करें तो इसमें सबसे टॉप पे बैठती है Volcan, जो कि इस ग्रुप की होल्डिंग कंपनी है। ये अनिल अग्रवाल ट्रस्ट के द्वारा ओन की जाती है। इसके नीचे आपको इनकी 100% सब्सिडरी कंपनी मिलेगी Vedanta Resources Limited. और आज का जो टॉपिक है वो इस कंपनी से रिलेटेड है कि इस कंपनी ने जो अपना कर्जा है उसको 2 बिलियन डॉलर से पिछले 11 महीने में कम किया है। और इन्हीं के नीचे आपको इनकी एक सब्सिडरी कंपनी मिलेगी जिसमें कि इनकी 69.7% की हिस्सेदारी है और वो है Vedanta लिमिटेड। यानी कि अगर आप Vedanta के शेयर एनएसई या बीएसई पे खरीदते हैं तो वो ये कंपनी है और इनकी पेरेंट कंपनी है Vedanta Resources Limited, जिन्होंने अपने कर्जे को कम किया है। और अगर इनके बिजनेसेस की बात की जाए तो आपको पता ही होगा कि ये बहुत सारे नेचुरल जो रिसोर्सेज है उनके बिजनेसेस में है, जैसे कि Zinc में ये दुनिया के लार्जेस्ट इंटीग्रेटेड producer है, Aluminium में भारत के लार्जेस्ट producer है ये प्राइमरी Aluminium के, Oil and gas में जितना भी crude oil भारत में प्रोड्यूस किया जाता है, क्योंकि आपको पता होगा हम ज्यादातर इंपोर्ट करते हैं लेकिन भारत में भी काफी ऑयल प्रोड्यूस किया जाता है, उसमें सबसे ज्यादा ओएनजीसी करता है। लेकिन अगर प्राइवेट प्लेयर्स की बात करें तो वो Vedanta की जो केन लिमिटेड है वो प्रोड्यूस करती है। इसके अलावा Silver में ये सिक्स्थ लार्जेस्ट producer हैं ग्लोबली। बैटरी मेटल्स में जैसे कि निकल हो गया, वो इंडिया के सोल निकल producer हैं, cobalt, copper, iron ore, steel, commercial energy, तो ये सभी बिजनेसेस में हैं। और आने वाले टाइम में इनके जो बिजनेस वेंचर्स हैं वो बढ़ने वाले हैं, जैसे कि Semiconductor में घुसने वाले हैं। Semiconductor में अभी जो कंपनी घुसने वाली है वो है Volcan, जो इनकी होल्डिंग कंपनी है। इन्होंने Foxconn के साथ पार्टनरशिप अनाउंस किया है। इसके अलावा डिस्प्ले ग्लास में ये Avanstrate के साथ काम करने वाले हैं, रिन्यूएबल में ये KKR के साथ joint venture करने वाले हैं और Optical fibre जो fibre to home है उस बिजनेस में जाने वाले हैं। साथ साथ में पावर transmission के बिजनेसेस में भी ये आगे अपनी एसोसिएटेड कंपनी के साथ घुसने वाले हैं। और अब अगर बात की जाए कंपनी के ऊपर कर्जे की, तो जो Vedanta Resource Limited है यानी कि Vedanta की पेरेंट कंपनी, उनके ऊपर स्टैंड अलोन बेसिस पे 31 मार्च 2022 को 9.66 बिलियन डॉलर का नेट डेट था, यानी कि रफली 80,000 करोड़ रुपए के आसपास आप बोल सकते हैं कि इनके ऊपर नेट डेट था, यानी कि कैश एंड कैश इक्विवेलेंट को हटा करके।
और उसमें से इन्होंने दो बिलियन डॉलर पिछले 11 महीने में पे कर दिया है। तो that's what company has informed. और आने वाले टाइम में भी इनको बड़ी बड़ी पेमेंट करनी है, जैसे कि अगला जो फाइनेंशियल ईयर है, फाइनेंशियल ईयर 2024, उसमें तीन बिलियन डॉलर इनको पे करना है। उसके बाद 2025 फाइनेंशियल ईयर में 2.9 बिलियन डॉलर और उसके बाद भी 26 और उसके आगे 1.3 बिलियन डॉलर और इनको पे करना है। और ये है Vedanta Resources Limited का स्टैंड अलोन कर्जा। और Vedanta लिमिटेड के बारे में अगर बात की जाए, यानी कि जिस कंपनी का अगर आप शेयर खरीदते हैं, तो उनके ऊपर 31 दिसंबर 2022 को ओवरऑल 7.4 बिलियन डॉलर का कंसोलिडेटेड डेट था। और इसको अगर आप रुपी में करेंगे तो लगभग इकसठ हजार बासठ हजार करोड़ रुपए के आसपास होता है। इनके ऊपर, इनके पास 2.8 बिलियन का कैश और कैश इक्विवेलेंट भी था, तो नेट डेट जो इनका था वो 4.6 बिलियन डॉलर था, यानी कि लगभग अड़तीस हजार करोड़ रुपए हम बोल सकते हैं। और अब अगर बात की जाए लेटेस्ट डेवलपमेंट की, तो Vedanta Resources ने आज यानी कि 15 फरवरी को अनाउंस किया है कि इन्होंने पिछले 11 महीने में जो अपना डेट है उसको 2 बिलियन डॉलर से कम कर दिया है, क्योंकि इन्वेस्टर काफी ज्यादा चिंतित हैं कि आने वाले टाइम में इनको जो बड़ी-बड़ी कर्जे की पेमेंट करनी है क्या वो कर पाएंगे या नहीं। तो इसको शायद इन्वेस्टर को थोड़ा सा भरोसा दिलाने के लिए इन्होंने ये इन्फॉर्म किया है कि भाई अब इन्होंने कर्जा 2 बिलियन डॉलर के आसपास कम कर दिया है, तो अब इनके ऊपर जो नेट आउटस्टैंडिंग कर्जा है वो 7.7 बिलियन डॉलर है, जिसमें कि 3 बिलियन डॉलर ये 2024 फाइनेंशियल ईयर में पे करेंगे। तो इन्होंने साथ-साथ में ये भी बताया है कि भाई पिछले फाइनेंशियल ईयर यानी कि 31 मार्च 2022 का जब अंत हुआ था तब इन्होंने बोला था कि आने वाले 3 फाइनेंशियल ईयर में ये अपने कर्जे को 4 बिलियन डॉलर से कम करेंगे और उसमें से आधा इन्होंने ऑलरेडी सिर्फ 11 महीने में कम कर लिया है और बाकी का ये आने वाले टाइम में करते रहेंगे। और अब अगर बात की जाए कि भाई Vedanta Resources को सडनली ये क्यों बताना पड़ा कि इन्होंने अपना जो कर्जा है वो 2 बिलियन डॉलर से पिछले 11 महीने में कम कर लिया है, तो उसका रीजन आप समझ सकते हैं कि आज की डेट में जो इंटरेस्ट रेट है दुनिया भर में बढ़ते जा रहे हैं, चाहे वो भारत हो, यूएस हो या कोई भी कंट्री हो, वहां पे इंटरेस्ट रेट बढ़ रहे हैं। ऐसे में जो कंपनीज बहुत सारा कर्जा लेकर के बैठी हैं, यानी कि हैवी डेट्स हैं उनके ऊपर, उनके लिए मुश्किलें बढ़ने वाली हैं क्योंकि उनकी इंटरेस्ट पेमेंट बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। और अगर ऐसे में उनकी रेटिंग भी खराब हो जाती है, क्रेडिट रेटिंग, तो फर्दर जो भी बैंक्स या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट होंगे या तो उनको कर्जा देंगे नहीं या बहुत ज्यादा इंटरेस्ट रेट चार्ज करेंगे। तो इसको लेकर के जो Vedanta के इन्वेस्टर हैं वो चिंता जता रहे थे और साथ-साथ में उनको ये भी चिंता थी कि भाई दुनिया भर में जो रिसेशन की उम्मीद लगाई जा रही है कि 2023 में रिसेशन आएगा तो उसका इंपैक्ट कमोडिटीज पे तो पड़ेगा ही, क्योंकि रिसेशन से कमोडिटीज इंपैक्टेड होती हैं और Vedanta तो कमोडिटीज के बिजनेस में है। तो एक तरफ तो इनको बिजनेस में झटका लग सकता है रिसेशन की वजह से, दूसरा इनकी इंटरेस्ट पेमेंट बहुत बढ़ सकती है, तो ऐसे में क्या ये सर्वाइव कर पाएगी उसको लेकर के चिंता थी। और पिछले वीक जो एस एन पी ग्लोबल रेटिंग है उन्होंने भी Vedanta को वार्न किया था कि भाई जो इनकी क्रेडिट रेटिंग है वो प्रेशर में आ सकती है अनलेस ये दो बिलियन डॉलर या तो रेज कर लें किसी बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट से, या ये जो अपना इंटरनेशनल जिंक असेट्स का बिजनेस है जो Vedanta लिमिटेड है, Vedanta Resources की सब्सिडरी कंपनी जिसमें कि Vedanta Resources की सत्तर परसेंट हिस्सेदारी है, जिसका कि आप शेयर वगैरह खरीदते हैं, उसकी अगर आप सब्सिडरी कंपनी देखेंगे तो ये सभी उनकी सब्सिडरी कंपनीज हैं। इसमें हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड आपको दिखेगी जो कि सेपरेटली लिस्टेड है, उसके अलावा काफी सारी अनलिस्टेड इनकी कंपनीज आपको दिखाई देंगी। उसी में एक जिंक इंटरनेशनल है जिसकी असेट्स को ये बेचना चाह रहे हैं हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड को, और इसके लिए ये तीन बिलियन डॉलर का पेमेंट मांग रहे हैं कि भाई आप ये वाली सारी असेट्स तीन बिलियन डॉलर में खरीद लीजिए। हालाँकि गवर्नमेंट इसको अपोज कर रही है। तो गवर्नमेंट कहाँ से आ गई? तो गवर्नमेंट ने हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड को प्राइवेटाइज तो कर दिया था दो दशक पहले, लेकिन आज की डेट में भी गवर्नमेंट की भी इसमें हिस्सेदारी है 29.54%, यानी कि Vedanta की 64.9% की हिस्सेदारी है हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड में, गवर्नमेंट की भी 29.54% की हिस्सेदारी है। तो गवर्नमेंट इसको अपोज कर रही है कि भाई पहले तो ये तीन बिलियन डॉलर जो आप लगा रहे हैं असेट्स का ये बहुत ज्यादा है, और अगर ये ओवर वैल्यूएशन पे इन्होंने असेट्स खरीद ली तो इनका शेयर प्राइस गिर जाएगा। और आपको पता है कि गवर्नमेंट भी अपना जो शेयर है हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड में डाइवेस्ट करके आ, पैसा बटोरना चाह रही है, तो उनको चिंता है कि भाई यहाँ पे अगर शेयर प्राइस गिर गया तो हमें मुश्किल हो जाएगी, इसलिए गवर्नमेंट इसको अपोज कर रही है। हालाँकि इसके अलावा भी कुछ रीजन है कि भाई जो Vedanta डिसीजन ले रही है असेट बेचने का उसमें माइनॉरिटी इंटरेस्ट का ध्यान नहीं रखा जा रहा है, बट मेनली गवर्नमेंट नहीं चाहती है कि ओवर वैल्यूएशन पे असेट्स खरीदी जाए। और अब अगर बात की जाए कि भाई क्या Vedanta Resources फुल्ली फंडेड है, यानी कि इनके पास इतना पैसा है कि अपनी डेट रीपेमेंट को आ, पूरा कर पाएँगे और डिफॉल्ट नहीं करेंगे, तो उसको लेकर के एस एन पी ग्लोबल जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है उन्होंने बोला है भैया मार्च 2023 तक तो कोई चिंता की बात नहीं है, यानी कि मार्च 2023 तक इनको जो भी पैसा चाहिए वो इनके पास है। इसके अलावा अप्रैल से जून के बात की जाए तो उसमें भी इन्होंने कहा है कि जो Vedanta से इनको डिविडेंड आता है, क्योंकि Vedanta आपको पता है बहुत ज्यादा डिविडेंड इशू करती है, अनाउंस करती है, तो उसका रीजन ये है कि इनका बहुत सारा शेयर उसके पास जाता है Vedanta Resources के पास, क्योंकि उनकी हिस्सेदारी है इसमें। तो उस डिविडेंड और मैनेजमेंट फीस जो ये चार्ज करते हैं उससे ये अपना जो 1.5 बिलियन डॉलर इनको अप्रैल से जून के पीरियड में चाहिए पे करने के लिए, वो भी ये पे कर लेंगे Vedanta के डिविडेंड वगैरह से।
इसके बाद इन्होंने कहा है कि इनकी जो अगली डेट मैच्योरिटीज हैं, दिसंबर 31 2023 वाला जो क्वार्टर है उसमें इनको 500 मिलियन डॉलर पे करना है और जनवरी 2024 में फर्दर एक बिलियन डॉलर पे करना है, जहां पे चिंता आ सकती है। तो इसको लेकर के एस एन पी ग्लोबल ने थोड़ा सा बोला है कि भाई अनलेस कि ये फर्दर पैसा रेज नहीं करते तो इनके पास बहुत ही कम कैश बच जाएगा, तो इनके लिए बहुत ही डिफिकल्ट होगा अपनी डेट को मैच्योर करना सितंबर 2023 के बाद। तो सितंबर 2023 तक तो चीजें ठीक है, उसके बाद प्रॉब्लम आ सकती है। तो इन्होंने कहा है कि भाई Vedanta को पैसा रेज करना पड़ेगा, नहीं तो सितंबर के बाद इनकी मुश्किलें बढ़ जाएंगी। हालांकि अभी के लिए जो इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने जो इन्होंने डेट पेमेंट का स्टेटस बताया है कि भाई हमने दो बिलियन डॉलर से अपना डेट कम किया है, उसको लेकर के बॉन्ड मार्केट में जो डॉलर बॉन्ड मार्केट है वहां पे देख सकते हैं कि इनके बॉन्ड की प्राइस बढ़ गए हैं, यानी कि इन्वेस्टर ने इसको पॉजिटिव लिया है इस न्यूज को। और कंपनी ने बोला है कि भाई जो भी इनकी अगले साल की लिक्विडिटी की रिक्वायरमेंट है, चाहे वो कर्जा पे करना हो या वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट हो, तो ये 50% उसका इंटरनली मैनेज कर लेंगे और बाकी का 50% इनको रीफाइनेंस करना पड़ेगा, यानी कि फर्दर लोन लेना पड़ेगा। तो आने वाले टाइम में देखना पड़ेगा कि 2023 इनके लिए कैसे जाता है, बट अभी के लिए कंपनी ने थोड़ा सा इन्वेस्टर को शांत किया है। और इसके अलावा कंपनी ने बोला है कि भाई 20 साल में हमने 35 बिलियन डॉलर डेट और इक्विटी के थ्रू मार्केट से उठाया है और उसके बदले में शेयर होल्डर को जबरदस्त रिटर्न दी है। तो इन्होंने बोला है कि हमारा डेट सर्विसिंग यानी कि इंटरेस्ट पे करने का अच्छा रिकॉर्ड है, तो अभी किसी को घबराने की जरूरत नहीं है। मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो ने आपकी कंफ्यूजन दूर की होगी कि भाई किस Vedanta ने कर्जा पे किया है और आपने कुछ नया जाना होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.